हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल पर। स्टूडेंट्स, जैसा कि हम बहुत बेसब्री से इंतजार कर रहे थे कि मध्य प्रदेश में कोई सी तो वैकेंसी आए, स्टूडेंट्स आपके लिए बहुत ही खुशखबरी की बात है। मैं कह सकता हूं कि बहुत ही ज़्यादा आप पूरा मन लगाकर इस वैकेंसी के लिए तैयारी करें, क्योंकि अगर आपकी इसमें नौकरी लगती है तो आपकी पूरी लाइफ स्टाइल चेंज हो सकती है। स्टूडेंट्स, मैं बताना चाहूँगा आपको कि मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय द्वारा हमारे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो होते हैं, जिला न्यायालय होते हैं, उनके लिए वैकेंसी निकाल दी गई है। हम बहुत से स्टूडेंट, सभी स्टूडेंट्स इंतजार कर रहे थे कि काश कोई वैकेंसी तो आए। मध्य प्रदेश शासन द्वारा नहीं दी गई, लेकिन मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय द्वारा जिला न्यायालयों के लिए वैकेंसी दे दी गई है। और ये नोटिफिकेशन जस्ट अभी अपलोड हुआ है उच्च न्यायालय की वेबसाइट पर, आप वहां जाकर अपलोड कर सकते हैं, इसको डाउनलोड कर सकते हैं। यह देखिए, यहाँ पर 12/11/2021 को ये अपलोड हुआ है। और यहाँ पर अब हम बात करते हैं कि एग्जाम की डेट कब से कब तक फॉर्म भरे जाएंगे, तो 30/11/2021 से स्टार्ट होंगे फॉर्म भरना और यहाँ पर अंतिम तिथि होगी 30/12/2021, मतलब एक महीने तक आप अपना फॉर्म भर सकते हैं। अभी यहाँ पर एग्जाम के बारे में बताया नहीं गया है कि कब एग्जाम होंगे, क्योंकि इसमें दो एग्जाम होते हैं। पहला होता है आपका ऑप्शनल, सेकंड होता है आपका स्किल टेस्ट। स्टेनो है तो स्टेनो का स्किल टेस्ट होगा, टाइपिंग से है तो टाइपिंग का स्किल टेस्ट होता है। इसके बारे में स्टूडेंट्स मैं आपको, अब आप मेरे चैनल से जुड़ जाइए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आपको डेली क्लासेस मिलेंगी कि किस प्रकार से आप यहाँ पर मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के उच्च न्यायालय का द्वारा जो ये वैकेंसी निकाली गई है जिला न्यायालयों के लिए, इसको कैसे आप प्राप्त कर सकते हैं इस वैकेंसी पर अपनी नौकरी को। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर स्पष्ट बताया गया है कि देखिए शीघ्र लेखक ग्रेड टू, अगर आप 2800 ग्रेड पे की नौकरी आपको चाहिए तो यहाँ पर 108 पद हैं इसके लिए। शीघ्र लेखक ग्रेड थ्री यहाँ पर स्टेनो का ही रहता है, यह 2400 ग्रेड पे पे होता है, 205 पद है। शीघ्र लेखक grade three court manager staff के लिए जो है तो वह 1900 ग्रेड पे रहता है और ये 11 पद है। सहायक ग्रेड तीन जो कि टाइपिस्ट का पद कहलाता है, जिनके पास में सिर्फ सीपीसीटी है, स्टेनो नहीं है, तो उनके लिए 1900 ग्रेड पे जो होता है उसकी वैकेंसी यहाँ पर 910 दी गई है। सहायक ग्रेड तीन इंग्लिश नोइंग से यदि आप हैं तो इसमें भी आपको 1900 ग्रेड पे रहेगा, इसकी 21 वैकेंसी यहाँ पर दी गई है। स्टूडेंट्स ये तो हो गई बात कि कितनी वैकेंसी है। अब यहाँ पर जनरल की भी दी गई है और आपको OBC, SC, ST, unreserved OBC और यहाँ पर आपको दी गई हैं, तो आप इनको देख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए स्टूडेंट्स, ये अलग-अलग वैकेंसी हैं, आप इनको एक एक करके देख लीजिए, वीडियो बड़ी हो जाएगी वरना मैं अलग से समझा देता, लेकिन अगर फिर भी आप कमेंट करेंगे तो मैं इसके लिए भी लॉन्ग एक वीडियो बना दूंगा जिससे आप लोगों को सब कुछ समझ में आ सके।
अब हम बात करते हैं अगर यहाँ पर कि अगर आप स्टेनो ग्रेड टू बनना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको ग्रेजुएशन चाहिए पड़ेगी। यहाँ पर एक खास बात, बहुत अच्छी बात भी कह सकते हैं, बहुत बुरी भी बात कह सकते हैं। कैसे? देखिए, यहाँ पर अब आपको इस वैकेंसी के लिए ग्रेजुएशन तो कम से कम होना चाहिए, क्योंकि अभी तक ट्वेल्थ से ये वैकेंसी निकलती थी, अब ये ग्रेजुएशन से मतलब आधा कंपटीशन उन स्टूडेंट्स का कम हो गया है जो ट्वेल्थ पास से ही एग्जाम देने लगते थे, उनकी जॉबें लग जाती थी। तो यहाँ पर ये फायदा रहेगा और ग्रेजुएट लोगों को कि उनको यहाँ पर कुछ कंपटीशन कम मिलेगा। लेकिन निराशा की बात यह है कि जो ट्वेल्थ पास वाले स्टूडेंट तैयारी कर रहे थे उनके लिए अभी कुछ इंतजार और करना होगा। अब स्टेनो ग्रेड टू की बात करें अगर, तो यहाँ पर आपको ग्रेजुएशन चाहिए किसी भी सब्जेक्ट से, सीपीसीटी स्कोर कार्ड आपका होना चाहिए। यहाँ पर स्पीड के बारे में कुछ नहीं कहा गया है। इसके बाद हिंदी शॉर्ट हैंड में आपको 100 वर्ड प्रति मिनट की आपकी स्पीड होना चाहिए। अब इसके बाद और वन ईयर डिप्लोमा कोर्स आपका कंप्यूटर का होना चाहिए, तो वो भी आपका डीसीए पीजीडीसीए आपका चल जाता है, या आपका कोपा हो तो वो वह भी चल जाएगा। अब स्टेनो ग्रेड थ्री की बात करें, क्योंकि स्टेनो ग्रेड टू में 2800 ग्रेड पे होता है और स्टेनो ग्रेड थ्री में 2400 ग्रेड पे होता है, इसलिए यहाँ पर देखिए ग्रेजुएशन आपको चाहिए ही है, सीपीसीटी का आपको सर्टिफिकेट चाहिए है। यहाँ पर आपको हिंदी जो स्टेनोग्राफी होती है, शॉर्ट हैंड होती है, उसमें 80 वर्ड प्रति मिनट का आपका अगर आपके पास सर्टिफिकेट है तो आप यहाँ पर इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। हम बात करते हैं जो टाइपिस्ट की होती है असिस्टेंट ग्रेड थ्री की, तो इसमें आपको ग्रेजुएशन चाहिए। पहले या ट्वेल्थ पास आउट से होता था, अब ग्रेजुएशन से है, और सीपीसीटी डिप्लोमा चाहिए है, आपको सर्टिफिकेट चाहिए। यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा कि सीपीसीटी की टाइपिंग मेंशन नहीं की गई है, इसलिए अगर आपकी 20 वर्ड पर मिनट भी है तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। इसके बाद स्टूडेंट्स यहाँ पर आपको डीसीए या पीजीडीसीए, कोपा आपके पास जो भी है आप उसको आप यहाँ पर अगर आपके पास है तो इस फॉर्म को आप फिल कर सकते हैं। इंग्लिश नोइंग के लिए आपकी ग्रेजुएशन होना चाहिए, सीपीसीटी का सर्टिफिकेट होना चाहिए, साथ में आपके पास English short hand exam pass होना चाहिए 80 वर्ड पर मिनट, और वन ईयर का आपके पास कंप्यूटर डिप्लोमा होना चाहिए। यदि आप इनको फुलफिल करते हैं तो आप इनको इस एग्जाम को फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पर एक बात है, उपरोक्त अनुसार दर्शित अर्हताएं ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि तक उत्तीर्ण होने के साथ साथ इसका आपके पास अंक सूची, प्रमाण पत्र, सर्टिफिकेट, डिप्लोमा होना चाहिए। ऐसा नहीं कि सिर्फ आप रिजल्ट में, ऑनलाइन रिजल्ट में पास हो, आपके हाथ में भी वह चीज होना चाहिए। अब स्टूडेंट्स इसके बाद में और तो जो नॉर्मल रहता है वह सब दिया हुआ है, आप इसको पढ़ लीजिए, डाउनलोड कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, आप इस जो पीडीएफ है उसको डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर बीकॉम बीएससी में अगर आपने कंप्यूटर प्लस में लिया है तो वह वैलिड नहीं होगा, आपको एक साल का डिप्लोमा अलग से करना ही होगा, ये इसमें मान्य है। आप इसको ऐसा ना समझें कि हमारा अगर कंप्यूटर हमने उस सब्जेक्ट में लिया था तो वह हमारा यहाँ पर काम में आएगा। आरक्षण संबंधी जो टीप होती है, आरक्षण की जो बात होती है वह जितने भी जैसी और वैकेंसी में होती है बिल्कुल यहाँ पर भी रहेगा, तो अलग से बताने की आवश्यकता मेरे ख्याल से नहीं है। अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं इसके बारे में भी बताऊंगा।
और ये कुछ इंस्ट्रक्शन दिए हैं जो सभी वैकेंसियों में दिए रहते हैं, आप इनको ध्यान से पढ़ लीजिए। यहाँ पर एज का जो है वह है 1 जनवरी 2021 को आपकी आयु 18 वर्ष होना चाहिए। पुरुष आवेदक अगर आप अनारक्षित हैं, जनरल से हैं तो आपको 40 वर्ष है। आप अगर किसी शासकीय कार्य कार्यशाला में, मतलब किसी भी संस्थान में है, शासकीय गवर्नमेंट जॉब में है तो 45 वर्ष रहेगी। इसके बाद अगर आप आरक्षित अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग या दिव्यांगजन से हैं तो आपको 45 वर्ष, और ऐसे ही आरक्षित शासकीय वर्ग से भी हैं तो आपको 45 वर्ष ही रहेगी। स्टूडेंट्स, यदि महिला हैं आप तो आपके लिए 45 वर्ष रहेगी और नॉर्मल अधिकतम 45 वर्ष आपको रहने वाली है। हम बात करते हैं अगर फीस की यहाँ पर, तो जो अनारक्षित रहेंगे, जनरल के रहेंगे या मध्य प्रदेश से बाहर के स्टूडेंट्स रहेंगे तो उनके लिए दो सौ रुपये परीक्षा शुल्क प्लस सेवा प्रदाता को दे पोर्टल व अन्य शुल्क पाँच सौ सतहत्तर, मतलब टोटल आपका सात सौ सतहत्तर रुपये तो फीस है। साथ में ऑनलाइन चार्ज आप पचास साठ रुपये वो मान लें तो करीब आठ सौ के करीब में आपका इसका फीस होने वाला है। स्टूडेंट्स, और भी आपको यहाँ पर बातें बताई गई हैं जिनको आप ध्यान से पढ़ सकते हैं। और अभी तो फिलहाल मैंने ये खुशखबरी ही दी है। देखिए, प्रारंभिक परीक्षा आपकी एक ऑनलाइन ऑप्शनल होगी, फिर एक स्किल टेस्ट आपका होगा। अगर आप स्टेनोग्राफर हैं तो आपको स्टेनो लिखना पड़ेगी, डिक्टेशन बोली जाएगी। और यदि आप टाइपिंग का, आपने यहाँ पर टाइपिस्ट बनना चाहते हैं सहायक ग्रेड तीन का उन्नीस सौ ग्रेड पे में, तो आपको डिक्टेशन बोली जाएगी, उसकी आपको प्रैक्टिस करनी है। डरने की बात नहीं है, आपको इस चैनल के माध्यम से डिक्टेशन भी दी जाएंगी और आपको स्टेनो प्लस टाइपिस्ट दोनों के लिए डिक्टेशन दी जाएंगी जो कोर्ट में यूज होती हैं। स्टूडेंट्स, मैं आपको एक और बात खुशी की बताना चाहूंगा कि इस चैनल के माध्यम से इससे पहले वाली वैकेंसी में भी लगभग 200 से 500 स्टूडेंट्स ऐसे थे जिन्होंने इस चैनल से डिक्टेशन करने के बाद उनका सिलेक्शन हुआ था। तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, आपको भी बिल्कुल वैसा ही एनवायरनमेंट मिलने वाला है। और अब तो आपको क्लास भी मिलेगी कि किस प्रकार से आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, उसके बारे में भी सॉल्यूशन होंगे, तो आप इस चैनल से जरूर जुड़ें। स्टूडेंट्स, इसके बाद में और भी परीक्षा केंद्र से रिलेटेड इंस्ट्रक्शन है। आप यहाँ पर देखिए, इसका जो सिलेबस रहेगा उसमें जीके जीएस प्लस एमपी की रहती है जो वह तीस क्वेश्चन रहेंगे। मैथ रीजनिंग के आपको बीस क्वेश्चन रहेंगे, जनरल हिंदी के दस क्वेश्चन, इंग्लिश, इंग्लिश के आपके लिए बीस क्वेश्चन रहेंगे, कंप्यूटर के आपके लिए यहाँ पर बीस क्वेश्चन रहेंगे। अब इसके बारे में मैं आपको एक बात और बताऊं यहाँ पर कि आपको जो इसके old question paper हैं यह भी आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। जो ओल्ड दो साल के पेपर आपको दो बार जो एग्जाम हुए हैं इससे पहले उनके आपको old question paper description में लिंक है, वहां पर आपको मिल जाएंगे। इसके साथ में आप टेलीग्राम हमारे जो चैनल है Success With You उससे भी जुड़े।
आपको वहाँ पर भी बहुत कुछ कंटेंट मिलने वाला है। स्टूडेंट्स, अब यहाँ पर आप जो भी और इंस्ट्रक्शन दिए हैं, क्योंकि वीडियो ज़्यादा बड़ी मैं करना नहीं चाहता हूँ, सब कुछ इंस्ट्रक्शन है और सब यहाँ पर आपको बताया गया है। हाँ, यहाँ पर मैं एक और बात यहाँ पर बता दूँ, जो देखिए जो मुख्य परीक्षण होता है, जैसे आपका ऑप्शनल पेपर हो गया, उसके बाद आपकी टाइपिंग के लिए रहेगा या स्टेनो के लिए, तो यहाँ पर देखिए आपको पाँच मिनट में सौ वर्ड, चार सौ वर्ड बोले जाएंगे, आपको उसको स्टेनो में लिखना है और उसको कन्वर्ट करके वहाँ पर देना होता है। इसके बाद में असिस्टेंट ग्रेड थ्री की है, तो आपको टाइपिंग का जो रहेगा, आपको एक होगा स्क्रीन पर देखकर टाइपिंग करना, तो उसके लिए आपको पैंतीस वर्ड पर मिनट, पैंतीस वर्ड पर मिनट की आपको दिया जाएगा। और उसके बाद में एक होगा आपका जो चालीस वर्ड पर मिनट आपको दिए जाएंगे, डिक्टेशन बोली जाएगी, तो उसके लिए जो तीस नंबर का रहेगा भाई आपके स्क्रीन पे जो मैटर आएगा उसके लिए सत्तर नंबर का जो आपको डिक्टेशन बोली जाएगी उसको आपको टाइप करना पड़ेगा सिस्टम पे। ये सब आपको एक एक करके वीडियो बना के बताया जाएगा, सब घबराने की जरूरत नहीं है। ऐसा ही इंग्लिश नोइंग का है, आपको चार सौ वर्ड की डिक्टेशन रहेगी, आपको सौ नंबर की रहेगी, उसको आपको टाइप भी करना है और कन्वर्ट भी करना पड़ेगा। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर कीबोर्ड की अगर हम बात करें तो इसमें रेमिंगटन गैल कीबोर्ड यूज़ किया जाएगा। अब मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा कि और भी जो कंडीशन है मैं इसको नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कि और कितनी कंडीशन यहाँ पर अप्लाई होने वाली है। तो स्टूडेंट्स यदि आपको वीडियो पसंद आई है तो आज ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से इससे पहले वाले एग्जाम में भी करीब दो सौ से पाँच सौ स्टूडेंट सेलेक्ट हुए थे और अब भी मुझे विश्वास है कि बहुत से स्टूडेंट सेलेक्ट होने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको पेपर के बारे में भी बताया जाएगा और मुख्य परीक्षा में स्टेनो प्लस आपका जो टाइपिस्ट का पेपर रहेगा उसके लिए डिक्टेशन भी प्रोवाइड की जाएंगी। तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। स्टूडेंट्स वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए और अधिक से अधिक दोस्तों में अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए और हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़िए। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।